दोस्तों welcome है आपका अगेन ऑफ द गॉड के बिल्कुल एक और न्यू पार्ट में। तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों ने पिछले पार्ट में देख लिया था, जो चोयो चुनौती उस ड्रैगन को मारने की खातिर अपनी जितनी भी जो वेन्स होती है उनको डिस्ट्रॉय कर देती है, लेकिन वो फिर भी एक ड्रैगन को मार पाती और एक को नहीं मार पाती। और फिर जो युनची होता है वो चोयो चन को बचाने के ऊपर चला जाता है और जैस्मीन कहता है कि जल्दी करो और हमारी मदद करो। फिर जो जैस्मीन होती है वो बाहर निकल के वो जो ड्रैगन बचा हुआ होता है उसको एक अपनी उंगली से ही मार देती है। और फिर हमारे पार्ट की शुरुआत होती है और हम लोग देखते हैं कि जो चोरे चन होती है वो युनची की बाहों में बैठी होती है और जो पीछे जैस्मीन होती है उस ड्रैगन को मारी खड़ी होती है। और फिर जो युनची होता है वो चोरे को नीचे लिटा देता है और फिर जैस्मीन कहते हैं क्या तुम ठीक हो। ये सुन के जो जैस्मीन होती है उसको और भी गुस्सा आ जाता है और वो मुंह फुला के उधर देखने लग जाती है और थोड़ी देर बाद वापस रिंग के अंदर चल जाती है। फिर जो जैस्मीन होती है वो पॉइजनस ब्रीड के अंदर फिर बोलती है कि मैंने जितनी भी जो एक साल तक जो cultivation की थी और जो अपनी पावर बचा बचा के इतनी फाइट जमा की थी तुमने उसको एक दिन में ही ज़ाया करवा दी इस औरत के पीछे। और कहते हैं कि अगर तुम इस औरत को बचाना चाहते हो तो फिर तुम्हें जल्द से जल्द कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। और कहते हैं इसके अलावा आप तुम मुझसे तीन महीने तक कोई भी मदद नहीं ले सकते और सोचना भी ना कि मैं तुम्हारी मदद करूंगी। जैस्मीन की ये हरकत देख के युनची मुस्कुराने लग जाता है और कहता है कि तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। और फिर जो युनची होता है वो वापस फिर लिटिल फेरी की तरफ देखने लग जाता है और ना अपने हाथ में ना उसकी गर्दन की वेन्स चेक करने लगता है। मगर जो लिटिल फेरी होती है वो कहती है कि मुझे छूना मत। जो युनची होता है अपना हाथ पीछे उठाए कहता है कि फिक्र मत करो, मैं तुम्हें नहीं छूंगा, मैं बस तुम्हारी बॉडी की ना सिचुएशन देखना चाहता था। जो युनची होता है अपने दिल में सोचता है, वो कहता है कि जैस्मीन बिल्कुल ठीक है, जो लिटिल फेरी है उसकी सारी cultivation डिस्ट्रॉय हो चुकी है, अब वो कभी भी कल्टीवेट नहीं कर सकती, अब वो एक आम इंसान बन चुकी है। फिर जो युनची होता है वो कहता है कि अगर मैं उसको बचा भी लूँ वो फिर भी जीना नहीं चाहिए क्योंकि उसकी पूरी cultivation खत्म हो चुकी है, उसकी सारी जिंदगी की जो मेहनत है वो बर्बाद हो चुकी है। और कहता है कि मुझे नहीं लगता कि अब इसके अंदर और ज्यादा जीने की ख्वाहिश भी बची होगी। फिर जो लीडर फेरी होती है वो अपना मुंह उधर घुमा लेती है और कहती है कि तुम चले जाओ, मेरी फाइव प्रोफाउंड वेन्स खत्म हो चुकी है, अब मैं कुछ भी नहीं कर सकती। कहती है कि मुझे इसी पहाड़ में छोड़ के चले जाओ, मैं तुम्हें किसी बात के लिए ब्लेम नहीं करूंगी। फिर जैस्मीन युनजी के अंदर से कहते हैं कि तुम्हें इसकी फिक्र करने की जरूरत ही नहीं है, अब वैसे भी ये मर ही जाए क्योंकि अब इसकी जो वेन्स है ना पूरी तरह डिस्ट्रॉय हो चुकी है। कहते हैं क्योंकि ये हाफ एम्परर स्टेप पे थी और इसकी जो पावर लेवल थी वो बहुत ही ज्यादा थी, अब इसके पास जरा भी पावर नहीं बची, इस वजह से अब इसके अंदर जीने की ख्वाहिश भी नहीं बची। कहते हैं कि अगर तुम्हारी जो मेडिसिन स्किल है इसको ठीक कर भी देंगे, यानी इसको मौत से तो बचा लेंगे, कहते हैं मगर जो इसके अंदर की जो सोच है अब उसको खत्म नहीं कर सकते। कहते हैं अगर आज ही तुम इसको बचा भी लेते हो ये फिर भी मरने की ख्वाहिश इसके अंदर हमेशा रही क्योंकि इसकी जितनी पावर है वो सब खत्म हो चुकी है। ये सुन के जो युनची होता है वो गुस्से से कहता है, कहता है कि लिटिल फेरी मैं एक डिवाइन डॉक्टर हूँ, मैं तुम्हें हर सूरत में ठीक कर लूंगा, तुम फिक्र मत करो। और फिर युनची सामने देखता है पहाड़ के अंदर ना एक गुफा होती है और फिर जो युनची होता है लिटिल फेरी को अपनी गोद में उठा लेता है और कहता है देखो मैंने तुम्हें हाथ लगाया, अब तुम मुझे मारना नहीं चाहते, जल्दी उठो और मुझे मार दो। कहते हैं कि अगर तुम मुझे सजा देना चाहते हो तुम्हें जल्दी से उठना पड़ेगा ताकि तुम मुझे अच्छे से सजा दे सको। और फिर जो युनची होता है वो गुफा के अंदर अपनी फोनिक्स फ्लेम को एक्टिवेट करके बैठ जाता है और लिटिल फेरी के इलाज के बारे में सोचने लग जाता है। लेकिन फिर अचानक फिर ना युनची को एक आवाज आती है और वो कहती है कि ये क्या, तुम्हारे पास तो फोनिक्स की ब्लड लाइन है। ये सुन के जो युनची होता है वो कहता है कि कौन है, कौन बात कर रहा है मुझसे। फिर वहां पर ना अचानक से दो आंखें बनी आ जाती हैं और वो कहती है कि तुम फिक्र मत करो, मैं तुम्हें यहाँ पे कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा। और कहते हैं मैं प्रोमोडियल अजूर ड्रैगन की ना सोल का एक पार्ट हूँ जो इस ट्रायल ग्राउंड की हिफाजत करता हूँ। ये सुन के जो युनची होता है कि तुम इतना ज्यादा शौक हो जाता है कि बहुत, और कहते हैं क्या तुम सच में ड्रैगन गॉड की स्पिरिट के पार्ट हो। कहते हैं जो सारे बीस्ट का किंग है। युनची अपने दिल में सोचते हैं, कहते हैं कि ये वाला जो ट्रायल ग्राउंड है ये भी गॉड के ट्रायल ग्राउंड की तरह ही तो नहीं है, तो इसका मतलब है यहाँ पर ड्रैगन गॉड की ब्लड लाइन होनी चाहिए। फिर वो जो ड्रैगन गॉड की जो स्पिरिट होती है वो कहते हैं कि यहाँ पे ना ड्रैगन गॉड का टेस्ट होता है, यानी ट्रायल होता है। और कहते कई करोड़ों साल बाद तुम पहले इंसान हो जो इस ट्रायल ग्राउंड के अंदर आ चुके हो। अगर तुम यहाँ तक आ चुके हो तो इसका मतलब है ये तुम्हारी तकदीर है। और कहता है कि अगर तुम ये ट्रायल ग्राउंड पास कर लेते हो ना, मैं तुम्हें ड्रैगन गॉड की तीन कतरे दूंगा, यानी ड्रैगन गॉड की ब्लड लाइन दूंगा। और कहता है क्या तुम ये ब्लड लाइन लेना चाहोगे? यूनची कहता है तुम ड्रैगन गॉड की स्पिरिट हो जो सारे बीस्ट का किंग है, तुम्हारे पास जरूर कोई रास्ता होगा जो मेरे पीछे जो लड़की पड़ी है इसको बचाने का। कहते हैं कि अगर तुम इसको बचाने में ही मदद करोगे तो तुम जो भी कहोगे मैं तुम्हारी वो बात मानूंगा और वो करूंगा भी सही। फिर ड्रैगन गॉड की स्पीड कहते हैं मेरे पास इसको बचाने का एक रास्ता है। कहते हैं ना सिर्फ ये बच जाएगी बल्कि इसकी जो पावर है वो एम्परर प्रोफाउंड रिलम लेवल के अंदर भी चली जाएगी पूरे तरीके से। और कहते हैं लेकिन मैं तुम्हें ये एक ही शर्त में बताऊंगा, जब तुम मेरा ना ट्रायल ग्राउंड पास करोगे, यानी जो मेरी ब्लड लाइन है उसको पूरी तरीके से हासिल कर लोगे, मैं फिर तुम्हें इसको बचाने का तरीका बताऊंगा। और कहते हैं लेकिन इससे पहले मैं तुम्हें वार्न कर दूं, एक दफा अगर तुमने ट्रायल ग्राउंड के अंदर कदम रख लिया तो या तो तुम मर के ही निकलोगे बाहर अगर तुम ट्रायल ग्राउंड को पास ना कर पाए। युनची कहते हैं कि लिटिल फेरी खातिर मुझे ट्रायल ग्राउंड के अंदर जाना ही पड़ेगा। और युनची फिर ड्रैगन गॉड की स्पिरिट कहते हैं कि मैं ये तुम्हारी बात मानने को तैयार हूँ। और फिर जो ड्रैगन गॉड होते हैं वो ट्रायल ग्राउंड के अंदर जाने का रास्ता खोल देता है। और युनची कहते हैं मुझे पता है कि पहले तुमने फोनिक्स गॉड का ना टेस्ट दिया हुआ है, कहते हैं लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि ड्रैगन गॉड का टेस्ट बहुत ही आसानी से तुम पास कर लोगे। कहते हैं जो ड्रैगन गॉड की ब्लड लाइन है वो बहुत ही ज्यादा पावरफुल ब्लड लाइन है, ये किसी भी ऐसे वैसे बंदे को नहीं दी जा सकती। और फिर ड्रैगन गॉड की स्पिरिट कहते हैं कि तुम बहुत ही ज्यादा ध्यान से चुनना, क्योंकि अगर तुम अभी पीछे हट गए तो तुम जिंदा रह जाओगे, मगर ये जो लड़की है ये मारी जाएगी। और कहते हैं कि एक दफा अगर तुम इस ट्रायल ग्राउंड के अंदर कदम रख लोगे ना तो तुम्हारी जो लाइफ है उसकी कोई भी गारंटी नहीं है। और फिर जो युनची होता है वो चोयोचन को उठाने लगता है और ड्रैगन गॉड की स्पीड को कहते हैं क्या मैं इसको भी अपने साथ लेकर जा सकता। ये सुन के जो ड्रैगन गॉड की स्पीड कहते हैं कि तुम इसको लेकर तो जा सकते हो अपने साथ, कहते हैं लेकिन जो तुम्हारा ट्रायल होगा ना वो और भी ज्यादा मुश्किल हो जाएगा और इसके साथ साथ ना तुम्हें इसकी हिफाजत भी करनी पड़ेगी। फिर जो चोयोचन होती है वो हल्का सा बोलती है, कहती है कि मेरी परवाह मत करो, मुझे अपने साथ मत लेकर जाओ। और कहते हैं कि मुझे किसी भी आदमी की जरूरत नहीं है कि जो मुझे प्रोटेक्ट करे। ये सुन के जो युनची होता है वो चोयोचन को उठा के ट्रायल ग्राउंड की तरफ बढ़ने लगता है और कहता है कि मुझे नहीं पता कि तुम्हारे किसी आदमी को रिजेक्ट करने की रीजन क्या है, कहता लेकिन मैं एक असल मर्द हूँ और मुझे पता है कि मेरी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो क्या है। और कहता है कि मैं सिर्फ इतना चाहता हूँ कि तुम अच्छे से जियो। कहता है जब तुम्हारी जो ताकत होगी वो वापस आ जाएगी ना तो तुम मेरे साथ जो चाहे मर्जी सलूक करना। कहता लेकिन तब तक के लिए तुम्हारे जितने भी जो फैसले वो सब कुछ मैं खुद करूंगा। फिर हमारा फिर ना ड्रैगन गॉड के ना ट्रायल ग्राउंड के अंदर शिफ्ट होता है, जहाँ पर ना जो चोयोचन होते हैं वो युनची की बाजू से उतरना चाहते हैं और कहते हैं कि मुझे जाने दो। ये सुन के जो युनची होते हैं वो कहते हैं कि फिक्र मत करो, जब तक कोई ज़रूरी चीज नहीं होगी मैं तुम्हें नहीं छूऊंगा। फिर जो युनची होता है वो चोयोचन को पीछे दरख्त के पास बिठा देता है और कहता है कि तुम फिक्र मत करो, जितनी जल्दी हो सके मैं तुम्हारी जो पावर होगी उसको रिकवरी करने में तुम्हारी मदद करूंगा। फिर वहां पे ना ड्रैगन गॉड की स्पीड की आंखें बनी हुई आ जाती है और वो कहता है कि welcome है तुम्हारा ड्रैगन गॉड के ट्रायल ग्राउंड के अंदर। टोटल ये जो टेस्ट होगा उसके लिए तीन लेवल होंगे और कहते हैं जैसे ही तुम पहला लेवल पास करोगे उसी वक्त अगला लेवल खुल जाएगा। फिर जो युनची होता है वो अपनी तलवार निकाल लेता है और फिर वहां पर ना अचानक से बहुत सारी जो पत्थर की मूर्तियां होती है वो आ जाती है। और फिर जो युनची होता है तेजी से ना उनकी तरफ बढ़ने लगता है और कहता है कि अब हम स्टार्ट करते हैं अपना टेस्ट। और फिर यहीं पे जो हमारा पार्ट है वो खत्म हो जाता है। अगर आप इसको नेक्स्ट पार्ट देखना चाहते हैं फिर जल्द से जल्द कमेंट करें। मैं मिलता हूँ आपसे एक बिल्कुल न्यू वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखना।